तो गाइस स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ how to play one block in minecraft और how to install one block map in minecraft. तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको चले जाना है क्रोम ब्राउजर में। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद आपको सर्च कर देना one block map. तो आप जैसे ही one block map सर्च करोगे तो सबसे पहले लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सबसे पहले लिंक पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा दिखने को मिलेगा। तो आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद ये एक थोड़ी एड आएगी, इसको काट देना और यहाँ पर जो ग्रीन कलर का download आ रहा है ना उस पर क्लिक कर देना है। तो उस पर क्लिक करने के बाद आपको अपना यहाँ पर वर्जन सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इस वर्जन को सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये आ गया download with start in three second. तो ये जीरो सेकेंड होगा और यहाँ पर हमारा ये download भी हो गया आई जे ए minecraft. तो ये फोल्डर download होने के बाद आपको चले जाना है सिंपली अपने फाइल मैनेजर में। ओके गाइस, तो जो फाइल मैंने अभी download करी थी उस फाइल को मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है, मतलब कॉपी पेस्ट कर दिया है। तो अब आपको इस फाइल का करना क्या, आपको इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ एक्सट्रैक्ट फाइल और यहाँ पर मैं कर देता हूँ ओके। तो यहाँ पर ये करने के बाद आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा, एक और फोल्डर देखने को मिल जाएगा। तो ये याद रखना ये ओरिजिनल फोल्डर है one block वाला। तो जैसे कि आपको सबसे पहले तो ये मिलेगा, एक्सट्रैक्ट मिलेगा, तो आपको इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो आप जैसे इसे एक्सट्रैक्ट करोगे तो ये ऐसा फोल्डर बन जाएगा और जो अंदर जो फोल्डर रहेगा उसको आपको कर देना है कॉपी, और कॉपी करने के बाद आपको इसे अपने डिस्प्ले पर ही पेस्ट कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये पेस्ट हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो one block I J minecraft यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो इसे डेस्कटॉप पे इंस्टॉल क्यों करना वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा ये। ये सब करने के बाद आपको सिंपली चले जाना है अपने minecraft में। minecraft में जाने के बाद आपको चले जाना है सिंगल प्लेयर में। सिंगल प्लेयर में आप जैसे जाओगे तो आपको अपना कोई सा भी एक वर्ल्ड चूज कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर सबसे नीचे वाला वर्ल्ड चूज कर लेता हूँ और इस पर मैं एडिट पर क्लिक कर देता हूँ। तो एडिट पर क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर जाऊँगा ओपन वर्ल्ड फोल्डर, ठीक है। तो जैसे ही मैं इस, इस पर क्लिक करूंगा तो मैं यहाँ पर आ जाऊंगा कुछ ऐसे फोल्डर में, जैसे कि मेरा जहाँ पर minecraft का पूरा डाटा पड़ा हुआ है वर्ल्ड का, तो मैं यहाँ पर पहुंच जाऊंगा। तो यहाँ पर जाने के बाद मुझे फिर से थोड़ा सा एक स्टेप पीछे जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो सेव्स में, तो मैं यहाँ पर सेव्स में चला जाऊंगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो सेव्स फोल्डर में यहाँ पर मेरे सभी वर्ल्ड्स के नाम आ गए हैं। तो अब आपको करना क्या, तो आपको मिनिमाइज करने के बाद आपको अपना जो फोल्डर था जो हमने download करके एक्सट्रैक्ट करा था उस फोल्डर को आपको यहाँ पर अपने फाइल मैनेजर में जाना है और फाइल मैनेजर में जाने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली मूव टू सेव पर कर देना है। तो यहाँ पर ये हमारा वर्ल्ड आ गया। तो अब हमें यहाँ पर सब बंद कर देना है और उसके बाद हमें खोल देना है अपना minecraft. तो जैसे कि मैंने यहाँ पर minecraft खोल दिया और अब मैं यहाँ पर कर दूंगा सेव। तो ये मेरा वर्ल्ड सेव हो चुका और अभी यहाँ पर दिख रहा है one block. तो एक बार मैं काम करता हूँ, पहले गेम रीस्टार्ट करके आता हूँ, क्योंकि रीस्टार्ट कर लोगे तो बेस्ट रहेगा। तो जल्दी से मैं रीस्टार्ट कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने हमारा minecraft रीस्टार्ट कर लिया है। और गाइज मैं एक चीज़ आपको फिर से बता देता हूँ कि मैं जो ये प्रोसेस कर रहा हूँ ये minecraft tlauncher वाला है, ठीक है, ओरिजिनल वाला नहीं, ये tlauncher वाला मतलब ये सब पे वर्क करेगा। तो यहाँ पर मैंने गेम रीस्टार्ट कर लिया। अब मुझे फिर से जाना है सिंगल प्लेयर पे और मुझे मेरा वर्ल्ड ढूंढना जो कि सबसे नीचे one block करके, तो मैं इस पर सिंपली क्लिक कर दूंगा। ओके, फाइनली मेरा यहाँ पर minecraft खुल चुका है, जैसे कि आप बोल सक-, देख सकते हो, break the block below you. Okay, यहाँ पर मेरा one block आखिरकार इंस्टॉल हो चुका है minecraft में। तो गाइस जैसे कि आपने वीडियो में देखा, मैंने आपको आज बताया कि कैसे आप one block map को अपने minecraft tlauncher पे कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो Please वीडियो को लाइक करना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो Please चैनल को सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।